प्रदेश के मुख्यमंतरी पुशकर सिंग धामी ने चात्र चात्राओं को प्रणित करते हुए कहा कि वे जिस छेत्र में भी जाएं उस छेत्र के नेता बने यानि उस छेत्र में सबसे आगे रहें और सर्वोत्तम कारी करें ये बात उन्होंने भारतिय प्रद्योगीक सस्तान रूड़की में राश्ट्रिय सेवा योजना की ओर से आयोजित सस्टेनिबिलिटी कॉनकुलेव 2022 में कहीं आयाईटी रूड़की में शुक्रवार्व को तीन दिवशिय सस्टेनिबिलिटी कॉनकुलेव का शुभारंब किया गया था कॉनकुलेव में के उध्गातन के मौके पर मुख्य अथिती के रोप में मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी उपस्तित रहे इस अवसर पर मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी ने सतत विकास से ही सभी समस्याओं का निदान संभव है उन्होंने कहा कि प्रदेश के सतत विकास के लिए सरकार की ओर से जलवायू परिवर्तन जलसंग रक्षन आदी मुद्दों पर नियोतियों का निर्मान किया जा रहा है उन कि सभी मेरे पिरियत चात्रे और चात्रा हैं मैं सबसे पहले तो आप सभी को बहुत सब कामने देता हूं कि आपका यहां प्रप्रारण हो रहा है और जैसा कि लगाता भूदियों का इसमें बहुत सारे कि जो इसे सब्के होंगे उन सभी के द्वारा यहां पर आपको क्या ख्यान दिया जाएगा और निस्चित रूप से आप सभी को बहुत सारी जीने जो आप लोग यहां पर सीख रहे हैं उसमें कुछ नई चीने और सीख मिलेंगी कि इसलिए 172 बरसों से आयाइटी रूर्की 322 सिक्षा के चेत्र में देश यहों परदेश को लगातार गौर्मानिक करता रहा है आयाइटी रूर्की से पढ़े अन्यक ज्याती आज देश के बरिश्ट पतों पर अपनी सिवाएं दे रहे हैं अब समय तक मैं भी इस्टूरेट रहा हूं विश्टू विद्याले में छात्र रहा हूं मैंने लग्दों विश्टू विद्याले से पढ़ाई किये और आज चत्रुबेदी साम कुझे कह रहे हैं थे कि आप आये आपने बड़ा अच्छा किया मैंने कभी भी कोई छात्रो सब्सक्राइब मैं तरहें विश्टू करता हूं कि आप सब्सक्राइब को चूटिये इस देशी आज आप जो आज आगता जो जो आपडनंता समय जो आप सीख रहे हैं याँ आप आप यह स्बस्क्राणन का समय यह सिख्षय आंगता समय यह आपके जीवन में यह आपके जीवन में कि में डुबार्स कभी लोटा कर आने वाला नहीं इसलिए जवानी है यह जिंदगानी है यह बार बार लोट कर आने वाली नहीं है किस तरह से हम उसके एक एक सब्सक्राइब करें कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ाएं और आप सब लोगों से बहुत सारी उमीद है आपको उमीद के ओला आपके मता किता की नहीं है आपके उमीद के ओला आपके भूज़दों की नहीं है आप से उमीद आपके महले वालों को है आपके उस सहर वालों को है आपको आपसे उमीद आस पास के पूरे छित्र के लोगो कि आप सब लोग आप लोग नेता बनिये हैं है कि अब आप आप लोग में से आइसे भी वन जाओंगे तक कोई दिक्करत नहीं कोई सबस्या नहीं है लेकिन आपको निता बनना है कैसा निता जैसे कुछ सालों पहले हम कहते थे किर्केट के छित्र में सचिन जंदूर को जिनल मास्टर बला उत्राखंट सरकार में कैबनेट मंतरी चंदन रामदास अल्मोडा पहुँचे जहां बज़ेपी कारी करताओं ने फूल मालाओं से उनका स्वागत किया अल्मोडा पहुचने पर कैबनेट मंतरी चंदन रामदास ने कहा कि सरकार में मिले दायत्व के लिए वो मुख्यमंतरी धामी का धन्यवाद करते हैं और उनकी प्राथ मिक्ता रहेगी कि वो संपूर तरीके से कारी करेंगे और कहा कि रोडवेज की समस्याओं के साथ सड़कों की स्थिती भी सुधारी जाएगी मंत्री मंदल में सामिल होने के बाद अपने ग्रह जन्मपत अल्मोडा होगी मेरा जन्मस्तान है और बागिशर जन्मपत बनने के बाद बड़े भाई के रूप में अल्मोडा मैं मैं पहली बार आया हूं मैं यहां के अपने मानी अध्यक जी की उनकी पूरी टीम की हमारे जन कर्दाउं का इस अभिनेंदन के लिए अपने कार्य करताओं को अपने जन्पत के लोगों को दिल से बहुत बहूर आभार विक्त करता हूं इनका सब पूराने लंबित मामले को हम निस्तारित करें और रोड़ बेज को एक नए प्रिष्टे भूमी के रूप में प्रतिस्ताबित करें क्योंकि बहुत सी समझ्याएं हैं और समझ्याओं का निदान धेरे-धेरे क्रम उत्राखंड में बिजेपी विधानसवा चुनाव फतह करने के बाद एक्शन मोड पर दिख रही है बात चाहे सविल कोट की हो या नकेल कसने की धामी सरकार एक्शन में नजर आ रही है इसी कड़ी में सिम धामी ने भ्रष्टाचार को रोखनी के लिए एक टोल फ्री 1064 जार धन्सिंग रावत ने संग्यान लेते हुए कहा कि दोस्तियों को बक्षा नहीं चाहेगा विभागी कमिटी ने इसकी चांच कर रही है आज जरूरत हुई तो इस मामले में साइट चांच भिकराएंगे के साथ यह पूरी खबर एन्वी न्यूस ने बड़ी प्रमुक्ता के साथ दिखाये और इसका असर भी यहाँ पर देखने को मिला आपको बताते हैं क्याबनेट मंतरी धन्सिंग रावत ने इसे इस मामले को संग्यान में लिया तो सहकारिता विभाग में जो भरष्टाचार हैं इसके मामले आते रहते हैं जिसे एन्वी न्यूस ने बड़ी प्रमुक्ता से दिखाया परिवहन और समाच कल्यान मंतरी चंदन रामदास ने कहा कि इस बार चारधाम यात्रा को सुगम तरीके से कराया जाएगा अहल दुआनी में मीडिया के मुखातिब होतो हुए चंदन रामदास ने कहा कि आगामी 18 अप्रेल को सभी निजी ऑपरेटर और परिवहन विभागों की बैठक ली जाएगी जिसमें चार धाम यात्रा के लिए किराय का निर्धारन किया जाएगा उन्होंने कहा कि समाज कल्यान और परिवहन में सुधार लाने के लिए विभागी अधिकारियों को सौद दिन का रोड मैप दिया गया है जिसमें परिवहन डिपो का बढ़ाने का काम किया जाएगा और घाटे से उबरने पर जोड दिया जाएगा कैबनेट चंदन रामदास ने कहा कि उनका लक्ष रोड वेज को ठीक कराना है इसले किसी भी कीमत पर अधिकारियों की लापरवाही बरदाश नहीं की जाएगी उन्होंने कहा कि गाउं से समाच कल्यान के कैम्प लगाए जाएगे इसके अलावा पहाडों में कुटीर और लगु उध्योक लगाकर पलायन को कम करने पर भी जोड दिया जाएगा आफ देगे परीवन विभाग की मैंने समिक्षा कि Miller और परिवन विभाग में जो रोड वे सक्टर है उसके सबसे जादा समस्याए है और मैं समस्ता हूं कि जो रोड़वेज का घाटा है, वेतन की समस्या है, अपने करमचारे के डूज हैं, उनको निस्तारन करने के लिए मैंने बिसेश उजना बनाई है और सौ दिन का मैंने रोड़ मैप त्यार किया है, और मैं सौ दिन के अंदर रोड़वेज के घाटे को कम करने का प्रयास, करमचारे को नियमित वितन देने का प्रयास, और जो रोड़वेज के कई बस स्केशन हैं, जो खस्ता हालक में हैं, जो विवादित हैं, उनको भी मैं निस्तारिद करने का प्रयास करूंगा देखे चारधाम यात्रा में पानी मुख्यमंत्री जीने भी समिक्षक की है मैंने भी की है और 18 तारिक को मैंने निजी वहां स्वामियों विभाग और चारधाम यात्रा में जो जो शेयोग करते हैं सब के साथ बैठक करनी है मैं चाहता कि देश में पेटरल और रिजल के दाम जब से बड़े हैं उसका असर अब सब्जियों के दामों पर भी दिखने लगा है कि नए सीजन की सब्जियां आने से थोड़ी राहत होगी क्योंकि दामों में बढ़ोत्री की वज़ा से कम ही लोग सबजिया लेने पहुंच रहे हैं वहीं सानिय लोगों का कहना है कि लगातार बढ़ती महंगाई की वज़ा से लोगों की परेशानिया बढ़ी है महाल भया मंदी का जे है कि महेंगाई की मारे गरा कश्टुमर आई नी रहा है सारी चीज़े महंगी हो रखी नीवू 200 रुपे किलो बिंडी करेले तोरी जे भी सारी चीज़े महंगी बन दो एक चीज़ सबस्ती हैं खीरा है कद्दू है ये चीज़े सब्सक्राइब और तो सारी चीज़े महेंगी लेकिन इस हफ्टे के बाद अब डॉन हो जाएंगी नहीं सब्जीय चलंगी तब डॉन होंगी जुल आपका बैशने हम लगा रहे हैं तो पहली बार ऐसा मत्दाइट ना मत्लब इसी साल इतनी महंगाई हुई बादर इतनी मेंगाई सबूजी हो मैं यह जो इन पढ़न हो जाया करें लेकिन पहली बार इतनी महंगी और मार्केट में देखो बिल्कुल सूनसान को दिख रह है तो इसमें भील लगी रहक रहे थी एकना आज कुई कस्टूमर नहीं दुकान पर पचासी हजार का सामान लिए बैटें सामको दस-पंद्रा जार पे बेजना गाटे भी जा रहे हैं सब सब जी वालों को फल वालों का इससमें ऐसा हाल है कि बस पैसे जेम से पुगार है काम क्यादत पड़ी हुई है और सारी चीजह ही महंगी उसके बाज़े से कस्टूमर अब जैसे देखो फल की दुगाने भी काफी लगे कर रहती हैं बोना लगने से उसके बज़े से भी कस्टूमर काफी फरक है मतलब दो-चार लोगों से बाचीद होई अब सारी लिकली मत सब आल सब जाती थी अब यहめं तिन सुर रुपे में आल रही है वही सब इसकी पutनी सब्लाइं तो महंगा एक तो पूई गई है . लगी के निम्भु बहुत महंगा है 200 रुपे किलो का 25 पाउ निम्भु मिलता था इना现在 2 सबाब किलो है. और फरक गर्मियों के मौसम में निम्बू चाहिए और खरीद नहीं पारे क्या करें बस कहना तो यह चाहेंगे कि वहीं चस्ता किया जाए सब समान लोग खरीद सकें खा सकें अजी इसलेंडर पर महंगाई बढ़गी है हर चीज पर महंगाई है पहले से फरक तो मतलों ऐसा द चीजों की कीमत थोड़ी ज्यादा हो गई है और जैसे निम्बू है या एक दो चीजें और ऐसी हैं बाकि जितनी सब्सक्राइब मोसली सी रेट पर आलू जैसे आजकाल सस्ता है वो ज्यादा आगी होगी इसलिए सस्ता हो गया होगा तो इतना थोड़ा बहुत तो उपर च ज्यादा चल रहा है इसलिए उसका नाम ज्यादा आ रहा है वो महेंगा जुरूर है तो जिस तरीके से महेंगाई बढ़ रही है पेट्रॉल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं उसी तरीके से जो सब्जिया है उनके भी दाम बढ़ते चार है जिससे लोगों के सामने बहुत पे तक मिलती हैं तो आप देख सकते हैं किस तरीके से पैट्रॉल और डीजल के दाम बढ़ने के साथ ही सब्जों के दाम भी बढ़ गए हैं तो फिलाल वक्त चुक एक छोड़ी से ब्रिक का ब्रिक के बाद फौरान हसर होते हैं